हेलो गाई सो वी आर लाइव नाव एंड आधकी क्लास में मैं डिसक्स करने वाली हूँ जैंडर स्कूल एंड सॉसाइटी के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेस्चन जो कि लास्ट तैनियर में आस्ट किये गए हैं रिपीड़ आपको देखने के लिए मिलते हैं आपको किसी भी स तत्सरी फर्स जो कोस्टेव आपका देखनी के लिए मिलता हैं वह मिलता है कि विकलांगों के लिए सिक्षा के विवेश्णा कीजिये अब इस पक्लांगों के लिए उस्यएक क explore कर देती हो इसमें आपको firstly लिखना देखा होगा boys and girls में आपको काफी difference करते हुए teachers भी मिल जाते हैं तो उसमें आपको लिखना है कि वो कैसे किस basis पर difference करते हैं और वो difference करना कितना गलत है और उसको कैसे सुधारा जा सकता है तो यह सब point आपके एक ही long question में आ जाते हैं जो कि आपको discuss करने होते हैं बहुत पार ऐ दिखना ही है क्योंकि long तभी आपका 10 marks का बनेगा question number 3 है इस्तरी सिक्षा का इतिहास अब इसमें आपको mention करना है कि जो इस्तरी सिक्षा थी वो बुद्धकाल में कैसी थी मुसलिम काल में कैसी थी है ना तो वो सारे discussion points आपको इसमें discuss करने हैं detail में जाके कि जो history थी इस्तरी education की वो कैसी थी question number 4 प्रिजिन सम्मंदी अधिकारों का वर्ण कीजिए यानि कि प्रिजिन सम्मंदी कुछ अधिकार आपको देखने के लिए मिलते है कानून के रूप में तो वो आपको next question में मिल जाएंगे classes में भी मिल जाएंगे तो वो आपको सभी mention करने है question number 5 प्रिजिन समाजी करन की व्याख्या इसमें मैंने class share कर रखे सशक्ति करन क्या होता है check out करिए काफी अच्छी class है एक ही बार में आपका topic जो है वो complete हो जाएगा next question है कि लेंगिक भेदभाव तथा रोडी बद्धिता क्या होती है यानि कि लेंगिक भेदभाव कैसे कैसे किये जाते है गल्स बॉइस में और उसके पीछे हमारी जो सोच है जो पुरानी सोच मैं कहूंगी रोडी बद्धिता जो चली आ रहे है पीडी तर पीडी वो क्या है वो सब discuss करना है समाजी करन का सिध्धान्त समाजी करन क्या होता है उसके लिए आपको जो आपके सिख्षा विदों है उन्होंने क्या क्या कहा है वो सब इसमें आपको mention करना है और ये question सभी mostly आपको 80% मेरे चैनल पर अलग अलग बिन चाहेंगे class available है हर एक question की तो check out कर ले ना playlist को then question है कि sorry परिवर्तन agent के रूप में सिख्षक यानि कि सिख्षक कैसे परिवर्तन ला सकता है इस question का सीधा सीधा मतलब यह और आपको पता है एक सिख्षक आपके चारों तरफ अगर अच्छे से कोई परिवर्तन ला सकता है तो वो सिर्फ एक सिख्षक होता है तो वो कैसे कै क्या क्या काम करके परिवर्तन ला सकता है इस question में आपको वो सब discuss करना है question number 9 है लेंगिक विभिनताओं का सिध्धाती यानि कि लेंगिक विभिनताओं का जो सिधान थे वो चलता आ रहा है और currently उसकी situation क्या है इस question में वो सब discuss करना है question number 10 है लिंगे विभेद का अर्थ तधा कारन यानि कि जो जेंडर वायोस आपको देखने के लिए मिलता है उसके अर्थ क्या है और उसके पीछे कारन क्या है वो सब detail में discuss करने है देखो यह long type के question थे इसी से आपको long भी मिलेंगे और इसी से आपको short भी मिलेंगे इसलिए मैंने वही question discuss के जिसे long short दोनब बन चाते हैं हर एक question को long भी कर लो अलग से short करने की जरूरत नहीं है short और very short इसी में से निकल जाते है और इसी में से बनते भी है तो इसी लिए most important है और इस टाइप से आपको सभी subject के मिल जाएंगे चैनल की playlist चेक कर ल होते हैं so thank you for watching